हेलो फिएस्टों वेलकम बैक टू टेक्टिकल के वडियू टू चैनल फिरेंस आज की इस वीडियो में फिर से हम इस वीडियो का एक टेक्निकल एनलाइज की माद़ब से समझने वाले हैं इस वीड में मार्केट की सरीके से फर्फूम कर सकता है तो दोस्तों हर भी की तरह इस वीग भी हम तीन मेजर करनसी पेर के बारे में एक टेकनिकल एनलाइस करेंगे और समझेंगे इस वीग में मार्केट की सरीके से फर्फूम कर सकता है पहला यूरो यूजडी, जीबीप यूजडी, यूजडी, जैपी बारे में तो चलिए सबसे पेले हम समझने वाले हैं, यूरो-यूजडी के बारे में दोस्तों, यूजडी के एनलाइस करने से पहले तब वीडियो को लाइक जरू करिए फेंस और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाले हर एक वीडियो को नोटिफेक्शन आपको सबसे पहले मिल जाए तो चली फैंस सबसे पहले हम यूरो यूइसडी को समझ लेते हैं यूरो यूइसडी करनसी फैर यहां से देखेंगे फैंस मैंने उपन कर लिया है और सबसे पहले हम बंडे के टाइम फ्रेम में देखेंगे और इसके बाद फोर हवर के टाइम फ्रेम में भी एनलाइस करेंगे तो चलिए यहां से सबसे पहले बंडे के टाइम फ्रेम में अनलाइज कर लेते हैं friends बंडे के टाइम फ्रेम में अगर आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके के शिनेर आपको यहां पर देखने को मिलेगा one day के time frame है यहाँ फिर फिन्स अगर आप थोड़ ह 17 देखेंगे तो यह market यहाँ से अभी support लेता हुआ नजर आ रहा दिए धिक कि यह एक important support level है जो अभी यहाँ से market support लेता हुआ यहाँसे नजर आ रहा ठीक है और साती साफ फ्रेंस यहां से अगर आप देखेंगे यह एक trend line का भी यहां से support level है तो अभी यहां से market आपको support लेता हुए नजर आएगा इस level पे market ने support लिया और support लेकर थोड़ यहां पे एक up direction में जादा हुए नजर यहां से आ रहा है तो अभी फेंस यहां पे अगर देखा जाए हमें किस तरीके से trade करना चाहिए इस week में तो इसके लिए हम चलेंगे छोटे time frame में तो यहां से मैं 4 hover का time frame यहां से open कर ले रहा हूँ फोर hover के time frame अगर हम यहां से देखते हैं फेंस तो कुछ इस तरीके का यहां पे आप कुछ scenario देखने को मिलेगा अभी latest यहां से अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यह कहीं न कहीं एक head and shoulder की तरह यहां पे बनाता हुआ नजर आएगा ठीक है यह आप देख पाएंगे guys यहां पे market ने के head and shoulder type का यहां पे बना है यहां से कुछ इस तरीके से है न यह मुझे एक head and shoulder की तरह यहां पे दिख रहा है तो guys यहां पे हो अगर हम buying की तरफ यहां पे देख रहे हैं तो अभी हमें यहां से buying के लिए थोड़ा बेट करना चाहि अभी इस level को अगर market breakout करता है इस level को breakout करता है तो easily हम यहां से buying की तरफ देख सकते हैं कुछ इस level का यहां से देखी अभी यह एक range है इस level को अंदर market फसा हुआ है अभी इस level को breakout करेगा तो हम buying की तरफ देखेंगे और इस level को breakdown करेगा तब हम यहां से selling की तरफ देखेंगे तो इस तरीकी का scenario मुझे देखने को मिल रहा है, चलिए फेंस समझ लेते हैं हम GBP USD चार्ड को, USD का चार्ड में ने उपन कर लिया है और सबसे पहले हम बंडे के time frame में समझने वाले हैं, यहाँ फेंस अगर आप दिहान से देखेंगे, बंडे के time frame में, तो आपको यहाँ पे market trend को follow करना बहुत ज़रूरी है, और अभी trend यहाँ पे down हमें देखने को मिल रहा है, तो अभी जो भी हम trade करेंगे, यहाँ पे sell बाड डारिक्ष्यम में हमें trade करना चाहिए, क्योंकि अभी trend यहाँ पे down देखने को मिल रहा है, जिससे आपने सुना होगा, trend is your friend, यानि trend को हमी फ्रेंड बना कर trade करना बहुत ज़रूरी है, चलिया बन डे के time frame में हमें यहाँ पे downtrend नजार आ रहा है, तो फिससे यहाँ से अगर देखा जा तो market का next support level कौन सा है, तो यहाँ पे हम देखेंगे previous data को यहाँ पे check करेंगे, तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे, तो यह market का next support level है, वो कुछ इस level का है, price यहाँ पे अगर आप देखेंगे, तो कुछ यह वाली price आपको देखने को मिल जाएगी, 13,500 के आसपास यहाँ से एक support level मुझे नजार आ रहा है, GBP, USD, वंडे के time frame में, चलिया अब छोटे वाले time frame में समझेंगे 4 hour के time frame में, तो फिस मैं आ चुका हूँ, यहाँ से 4 hour के time frame में, और 4 hour के time frame में कुछ इस तरीके का यहाँ पर scenario हमें देखने को मिल रहा है, 4 hour के time frame में अगर यहाँ से हम trend line को यहाँ पर देखेंगे, देखेंगे, यह मैने एक trend line को यहाँ पर draw किया है, कुछ इस तरीके से, तो अभी यहाँ पर इस trend लाइन के मार्केट रजिस्टेंस लेता हुँआ नजर आ रहा है कुछ इस तरीके से देखिए आप यह ट्रेंड लाइन का रजिस्टेंस आपको साफ़ साफ नजर आएगा second यहाँ पे एक downward direction में मैंने trend line को यहाँ पे draw किया है इस trend line का यहाँ पे market ने अभी breakdown भी कर दिया है तो guys यहाँ पे proper confirmation मिलने के बाद हम GBP USD pair में sell direction में trade place कर सकते हैं अगर हम यहाँ से buying की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे guys इस level को breakout करने के बाद फिर हम buying की तरफ देखेंगे otherwise हम यहाँ से selling की तरफ ही देखेंगे ठीक तो इस तरीके से GBP USD में हम trade कर सकते हैं चलिए अब हम समझ देते हैं USD JPY pair को यहाँ पे guys USD JPY मैंने open कर लिया है और यहाँ से बंडे के time frame में हम पहले समझेंगे और इसके बाद four haber के time frame में समझेंगे तो बंडे के time frame में अगर यहाँ से हम देखते हैं fans तो यहाँ पे बंडे के time frame में market एक यहाँ पे higher high and higher low की तरह यहाँ से perform करता हुआ आपको नज़र आएगा ठीक है यह कुछ इस तरीके से लेकिन अभी market ने यहाँ पे एक correction करना start कर दिया है यहाँ से अगर आप देखेंगे तो market एक correction करना start कर दिया है ठीक है अभी यहाँ से देखे यह एक important market का support level मुझे यहाँ पे दिख रहाता इस support level को यहाँ पे अगर market breakdown करता है अभी support level को market अगर breakdown करता है तो इसलिए fans यहाँ से हम हमारी trade को sell by direction में place कर सकते हैं यह देखिए यह एक important support level है तो चलिए यहाँ से हम छोटे वाले time frame में और समझेंगे four hour के time frame में मैं आ चुका हूँ four hour के time frame में और यहाँ पे guys इसको हम delete कर देंगे यह मैंने यहाँ से delete कर दिया अभी क्या देख रहा है हमें तो यहाँ पे guys बड़े वाले time frame में हमने एक support level को यहाँ पर draw किया है यानि support area को यहाँ पर mark किया है इसको थोड़ा हम adjust कर देंगे इसको थोड़ा सा सही से draw कर लेंगे कुछ इस तरीक से यहाँ पर market दे कि यहाँ पर इस level को breakdown नहीं कर पाए अगेर यहाँ पर try कर रहा है इस level को breakdown करने का तो guys अगर इस level को यहाँ पर market breakdown करता है तो अभी guys हमें यहाँ पर किस तरीक से trade करना है यहाँ पर हम देखेंगे HGPY pair में हमें किस तरीके से trade करना है तो fans यहां से अगर इस label को price breakdown करता है इस label को अगर price breakdown करता है तो easily हम इस label का यहां पर target देख सकते हैं इस label का यहां पर हम target रख सकते हैं यह हमारा first target and second target हमारी जो trend line है trend line का यहां पर एक जो support level नज़र आएगा तो इस बाले label का हम second target यहां जो मैं पर रख सकते हैं। यह हमारा second target रहे गा यह हमारा second target कुछ level का यहां पर हमारी trend line का का आ रहा है तो यहां पर first target अगर इस label को breakdown करेगा तो हम our이고 की अगर हम बात करते हैं तो देखिए 111.930 का यहाँ पर हम target रख सकते हैं and second target की अगर बात करें तो कुछ इस level का यहाँ पर second target हमें देखने को मिल रहा है यह कुछ 111.269 के level का हम second target यहाँ पर रख सकते हैं करना चाहिस के बारे भी हम यहाँ से समझ लेंगे तो फिस यहाँ से अगर इस level को market support लेने के बाद यहाँ पर थोड़ा यहाँ पर हमें up direction में जाता हुआ नजर आता है और तो दोस्तों हमें इस level का यहाँ पर एक support level नजर आ रहा है यह support level था लेकिन अभी market के लिए यहाँ पर एक heavy resistance face करना पड़ सकता है तो अभी हम यहाँ से buying कब करेंगे इस level को market अगर breakout करता है इस level को breakout करने के बाद हम यहाँ से buying की planning कर सकते हैं otherwise guys हमें यहाँ से selling की तरफ ही देखना चाहिए यह दोस्तों हमारे एक basic सा एक analyze है जो भी आप इस्टेटर जी यूज करते हैं आप उसका confirmation लीजिए और इसके बाद ही आपको trade करना है तो उम्मीद करता हूं फैंस आज की इस forecast वीडियो से आपको थोड़ा idea मिला होगा इस week में आप euro USD GBP USD USD JPY currency pair में किस तरीके से trade कर सकते ह हैं वीडियो फसन आतों वीडियो को लाइक जरू कर दीजिए चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर बैल आइकन को जुरूद कर लेना ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकिस्टन आपको सबसे पहले मिल जा तो आज की वीडियो में इतना ही फैंस म मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए टे कर एंड बावा दोस्तों